हाँ <clears throat> हेलो स्टूडेंट्स, देखिए आज मैं CLASS-9th के लिए एसएसटी में हिस्ट्री का FRENCH REVOLUTION ये वाला टॉपिक लेके आया हूँ। इस टॉपिक के, इस चैप्टर के दो वीडियो मैंने आपको पहले भेजे हुए हैं। मुझे उम्मीद है आप लोग उन दोनों वीडियो को अच्छी तरह से पढ़े होंगे। मैं एक चीज़ बता दूं, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है CLASS-9th के लिए। अभी तक तो आप लोग क्लास 8 तक इंडियन हिस्ट्री का पढ़ते आए होंगे। ये यूरोप में फ्रांस का इतिहास और फ्रांसीसी क्रांति स्पेशल चीज़ है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट, थोड़ी टफ भी है नाइन्थ क्लास के लिए। लेकिन आप, मैंने जो दो वीडियो भेजे उसको आप लोग बड़े ध्यान से देखना, और ये जो वीडियो है इसको भी साथ में जब इसको आप दो तीन बार सारे वीडियो को देखोगे तब जाके चैप्टर थोड़ा आपके समझ में आएगा। तो उस चैप्टर में reign of terror and directory rule लगभग यहाँ तक का मैंने आप लोगों को पढ़ा दिया था और बता दिया था। अब थोड़ा उसके आगे आज मैं थोड़ा बुक्स भी लिया हूँ अपने साथ में ताकि कोई चीज़ छूट ना जाए बताने से। तो इसमें है did women have a revolution, इस वाले टॉपिक में हम थोड़ा पढ़ते हैं। देखो शुरू से ही from very beginning FRENCH REVOLUTION में सोशली या पॉलिटिकली महिलाओं का बहुत बड़ा योगदान रहा है। लेकिन योगदान होने के बाद भी उनको कोई पॉलिटिकल राइट, वोट देने का अधिकार, ये सब कुछ नहीं मिलता था। तो वही बता रहा है, कह रहा कि women worked as seamstresses और laundresses, sold flowers, fruits, vegetables at market, or were employed as domestic servants in the houses of prosperous people. महिलाएं जो थीं गलियों में सामान बेचना, सब्जी बेचना, फल फूल बेचना, लोगों के घरों में जाके काम करना, ये सब काम करती थीं ताकि उनके जीवन का स्तर थोड़ा सा इम्प्रूव हो सके। अधिकांश औरतें थोड़ा बहुत जो पढ़ ली थीं वो अपना जॉब करती थीं, नौकरियां भी करती थीं। और जो लड़कियां कॉन्वेंट स्कूलों में पढ़ती थीं वो अमीर घरों की लड़कियां थीं जिनके पास पैसे होते थे। थर्ड स्टेट वाले में ही जिनके पास पैसे होते थे या जो बड़े वेल्दियर थे, नोबल्स थे, उन्हीं की लड़कियां जाके, आ, कॉन्वेंट स्कूलों में पढ़ती थीं।
जो लड़कियां पढ़ लिख के सर्विस करती थीं वो अपने परिवार का केयर करती थीं। जो भी साम-, सामान्य फैमिली वर्क होते हैं, कुकिंग, फेचिंग वाटर, क्यू में लग के सामान खरीदना, ब्रेड खरीदना, ये सारे काम करती थी, बच्चों का देखभाल करती थी। लेकिन फिर भी अगर कहीं महिलाएं पुरुषों के साथ काम करती थीं, नौकरियां करती थीं, तो उनके वेजेस बड़े कम होते थे। पुरुषों के मुकाबले उनकी दिहाड़ी, उनके वेजेस, उनकी सैलरी बड़ी कम होती थी। उसके बाद देखिए, बहुत से महिलाओं ने फ्रांस में, पेरिस में और जगहों पर कुछ पॉलिटिकल क्लब खोल रखे थे, अपने पॉलिटिकल क्लब खोल रखे थे, जहां पर वो डिस्कस, लगभग, आ, साठ से ऊपर, सिक्सटी से ऊपर ऐसे क्लब थे जहां महिलाएं पॉलिटिकल डिस्कशन भी करती थीं। उसके बाद one of the main demand, महिलाओं की डिमांड क्या होती थी? इतना सारा करने की महिलाओं की डिमांड थी कि उनको पुरुषों के समान पॉलिटिकल राइट दिए जाएं। और लेकिन 1791 में क्या हुआ, वोट का भी अधिकार गया, उनको पैसिव सिटीजन बना दिया गया। पैसिव मतलब उनको वोट देने का अधिकार भी नहीं है। और the new, in the new early, the early years revolutionary government did introduce laws that help. जब उसके बाद नई सरकार आई तो उसमें कुछ कानून बनाए गए जिनसे महिलाओं की स्थिति में थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट हो सके, थोड़ा सुधार हो सके। उसके साथ साथ अब घर में जो लड़कियों के माँ बाप थे उनको शादी करने के लिए बहुत ज़्यादा दबाव भी नहीं डालते थे। कहाँ शादी करनी है वो कुछ अपने आप भी अपना निर्णय ले सकती थी, फ्री थी। उनके लिए कुछ सिविल लॉज भी बना दिए गए। कह रहा है कि महिलाओं ने उसके बाद भी इक्वल राइट्स के लिए हमेशा संघर्ष करती रही। फ्रांस में महिलाएं समान राजनीतिक अधिकार के लिए हमेशा संघर्ष करती रही हैं। During reign of terror the new government issued laws ordering closure of women club. लेकिन रेन ऑफ टेरर के टाइम में सरकार ने एक नियम बनाया कि महिलाओं के सारे क्लब फ्रांस में बंद कर दिए जाएं। उनकी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ पर बैन लगा दिया गया। बहुत सी महिलाओं को अरेस्ट कर लिया गया और उनको एग्जीक्यूट भी कर दिया गया। इसके बाद women movements for voting right and equal wages continue through the next 200 year. उसके बाद भी आने वाले 200 वर्षों तक महिलाएं अपने राजनीतिक और वोट का अधिकार के लिए संघर्ष करती रहीं। Fight for the vote was carried out through an international suffrage movement.
उसके बाद इट वाज फाइनली 1946, फ्रांस में 1946 में जाके महिलाओं को वोट देने का अधिकार मिला, राइट टू वोट, जिसको वोटिंग सफरेज भी कहते हैं या वोट देने का अधिकार, ये जाके महिलाओं को 1946 में, 1946 में right to vote, right to vote for women. ये देखिए, इससे पहले तो हमारे इंडिया में मिल चुका था महिलाओं को वोट देने का अधिकार, लेकिन फ्रांस में जहाँ इतना सबसे पहले रिवोल्यूशन हुआ, वहाँ 1946 में जाके वोट देने का अधिकार मिला। इतना महिलाओं के संघर्ष होने के बाद भी, अब थोड़ा सा आप लोगों को पढ़ा दें, ये तो था लेडी महिलाओं का संघर्ष। अब Abolition of slavery, abolition of slavery, देखो slavery किसे कहते हैं? slavery, slavery कहते हैं गुलाम प्रथा, दास प्रथा। पहले के समय में व्यापारिक दृष्टिकोण से या ट्रेड में काम कराने के लिए गुलामों की खरीद फरोख्त होती थी, दासों को बड़े पैमाने पर खरीदा जाता था। खासतौर से मैं बता दूं, जो भी अंग्रेज़ों की कॉलोनीज थी, जैसे अमेरिका की तरफ जो उनकी कॉलोनीज थी, वहाँ चाय बागान, काफ़ी के बड़े बड़े बागान, नील के बड़े बड़े बागान, तो वहाँ जो कॉलोनियाँ थीं जैसे मार्टिनिक, गुआडेलोप और सैन डोमिंगो, ये इनकी फ्रेंच कॉलोनीज जो कि वेस्ट इंडीज़ में थी, अमेरिका के पास थी, वहाँ ये बड़े बड़े व्यापार बागान खुले हुए थे। वो सारा काम जो है हाथ से होता था, मैनुअल लेबर से काम होता था। तो अंग्रेज व्यापारी, ये, ये जो यूरोपियन ट्रेडर्स हैं, खासतौर हम लोग फ्रांस का पढ़ रहे हैं, तो ये जो फ्रांसीसी हैं, ये व्यापारी कहाँ के थे? यूरोप के थे। इनको लेबर कहाँ मिलती थी? अफ्रीका में मिलती थी। लेबरों को लेके जाना कहाँ पड़ता था? अमेरिका। तो पूरा एक रूट ऐसे यूरोप से आए अफ्रीकी महाद्वीप में, यहाँ से लेबरों को लिए और यहाँ से पूरा अटलांटिक महासागर पार करके कैरेबियन।
कैरेबियन आइसलैंड यहाँ जाते थे। ये अफ्रीका हो गया, ये यूरोप। देखो कैसा ट्रायंगल सा बन रहा है। यहाँ क्या है, ये यहाँ के मर्चेंट हैं, यहाँ से उनको लेबर मिलती है और यहाँ जाके लेबरों को सप्लाई करते हैं। ख़ास तौर से नील की खेती करने वाले, चाय के बागान वाले, कॉफ़ी के बागान वाले, जो भी मसाले वगैरह उगाए जाते थे सब जगह। तो ये जो है सत्रहवीं सदी में <clears throat> लगभग सेवनटीन सेंचुरी में शुरू हुआ और उसके बाद उन लेबरों को लेकर ये लोग जब वहाँ पहुँचते थे तो उनके बेचने में, खरीदने में बड़ा भारी व्यापार होता था इनका। और इनके व्यापार की वजह से यूरोप में दो ऐसे बंदरगाह थे, पोर्ट सिटीज़ थी, जैसे बॉर्डियॉक्स एंड नाइन्टीज़, नाइन्टीज़ और बॉर्डियॉक्स, ये दोनों बंदरगाह इकोनॉमिकली बड़े प्रॉस्पेरस हो गए थे। लेबरों की खरीद फरोख्त से बहुत पैसा मिलता था, सस्ते सस्ते लेबर खरीदते थे, लोक लुभावन उनको दे के, लालच दे के लेके जाते थे और बड़े महंगे पैसे में बेचते थे। बहुत बड़ा व्यापार होता था। सरकार की कभी हिम्मत नहीं पड़ती थी गवर्नमेंट की कि इस पर कोई एक्शन ले सकें, क्योंकि ये बड़े-बड़े व्यापारी करते थे और उन्हीं के बल पर उनकी सरकार चलती थी। Throughout the eighteen century there was little criticism of slavery in France. अठारहवीं सदी तक slavery पर कोई वाद विवाद नहीं, कोई इसकी आलोचना नहीं, कोई शिकायत नहीं करता था। बाद में the National Assembly held long debate about whether the right of man should be extended to all French subject including those in the colonies. National Assembly में लंबे लंबे डिबेट हुए, उसमें तय किया गया कि चाहे फ्रांस में हो चाहे फ्रांस की कॉलोनीज हो, फ्रेंच कॉलोनीज हो, वहाँ पर ह्यूमन राइट्स की रक्षा की जाए। But it did not pass any laws, लेकिन कोई कानून पास नहीं हो पाया, क्योंकि fearing opposition from businessman whose income depended on the slave, क्योंकि जो विरोधी थे, बिजनेसमैन जो विरोधी थे, उनका तो व्यापार ही सारा स्लेव ट्रेड पर आधारित था। बाद में 1794 में एक लेजिस्लेचर पास हुआ, ये हुआ कि सभी स्लेव्स को, सभी लेबरों को फ्री कर दिया जाए, चाहे वो फ्रांस के हों चाहे फ्रेंच कॉलोनीज फ्रांस से बाहर के हों। बाद में नेपोलियन ने ये थोड़े समय के लिए रहा, 10 साल के बाद ही Napoleon reintroduce slavery, Napoleon Bonaparte ने फिर slavery री इंट्रोड्यूस कर दी, गुलामी प्रथा को उसने फिर से री इंट्रोड्यूस कर दिया। उसके बाद क्या हुआ, plantation owners understood their freedom as including the right to ensure African Negroes in pursuit of their economic interest. Slavery was finally abolished in French country. 1848 में जाके slavery abolish की गई, गुलामी प्रथा खत्म की गई। अब देखिए, इतना तो आप लोग देख लिए हैं, बस इसके आगे देखिए एक और topic, the revolution, the revolution and everyday life, रोजमर्रा की ज़िंदगी पर क्या प्रभाव पड़ा या पड़ता है इनका। करें क्या राजनीति लोगों के रहन सहन, लोगों के पहनावे, लोगों के खान पान, इस पर भी प्रभाव डालती है। 1789 में फ्रांस में बहुत सारे चेंजेस देखे गए लोगों के जीवन में, महिलाओं के जीवन में, बच्चों के जीवन में। और उसके बाद लोगों ने क्या किया, लिबर्टी और इक्वलिटी पर बहुत ज़्यादा ट्रांसलेट किए गए, चीज़ें बताई गई, अनुवाद किए गए और धीरे धीरे उसको जीवन में प्रैक्टिस में लाने की बात की गई। One important law that came into effect soon after the storming of Bastille of summer 1789 was abolition of censorship. एक कानून, जब बैसिले का किला वगैरह ढहा दिया गया तो उस समय 1789 में एक महत्वपूर्ण कानून बनाया गया, एबोलिशन ऑफ सेंसरशिप। सेंसरशिप को हटा दिया जाए। देखिए, पहले जो किताबें छपती थीं, न्यूज़पेपर निकलते थे, कोई नाटक वगैरह पब्लिश किए जाते थे, तो सबसे पहले राजा का सेंसरशिप था, राजा से परमिशन लेनी पड़ती थी, तब वो चीज़ें दिखाई जाती थी या मार्केट में बेची जाती थी। लेकिन declaration of the right of man and citizen proclaimed freedom of speech and expression of the natural right. लेकिन जब अधिकारों की, आदमी के अधिकारों की घोषणा हुई तो उसमें ये चीज़ तय की गई कि freedom of speech and expression, भाषण की, बोलने की और एक्सप्रेशन की, भावना की स्वतंत्रता दी गई है। तो इसमें newspaper, pamphlet, books, printed picture, ये सब चीज़ें फ्री होनी चाहिए और धीरे-धीरे पूरे मार्केट में इनकी बाढ़ आ गई।
अब जो लोग पढ़ सकते थे वो इनको पढ़ने भी लग गए, अपने विचारों को व्यक्त करने लग गए, पेपर में पम्पलेट में अपने विचारों को छपवाने भी लग गए। जगह जगह गाने गाए जाते थे, प्लेस किए जाते थे, लोगों को ये चीज़ें बड़ी अट्रैक्ट करती थी। और धीरे धीरे पूरे फ्रांस में लिबर्टी और जस्टिस की बात राजनीतिक दार्शनिक जो है पूरे फ्रांस में फैलाने लग गए। उसके बाद देखिए पूरे चैप्टर का कंक्लूजन, कंक्लूजन क्या होता है, पूरे का निष्कर्ष। मैं थोड़ा इसको समझा दूं आप लोगों को। In 1804 Napoleon Bonaparte crowned himself emperor of France. 1804 में नेपोलियन बोनापार्ट फ्रांस का राजा बना। He set out to conquer neighbouring European countries, disposing dynasties and creating kingdoms where he placed member of his family. राजा बनने के बाद ही उसने अपने आसपास के सभी राज्यों पर, सभी देशों पर आक्रमण करके उनको जीत लिया और अपने रिश्तेदारों को वहाँ राजा बनाना शुरू कर दिया। Napoleon saw his role as a moderniser, moderniser of, वो कहता था कि मैं यूरोप को आधुनिक बना रहा हूँ, मैं यूरोप का मॉडर्नाइजर हूँ। He introduced many laws such as protection of private property. उसने कहा सबके प्राइवेट प्रॉपर्टी की रक्षा की जाएगी and a uniform system of weight and measurement. अब पूरे देश में नाप तौल की एक ही व्यवस्था लागू की जाएगी। डिसमल सिस्टम भी लागू किया। शुरू शुरू में many saw Napoleon as a liberator, लोगों को लगा कि नेपोलियन बोनापार्ट लिबरेटर के रूप में आया है, हम लोगों को स्वतंत्रता समानता दिलाने के लिए आया है। लेकिन बाद में मालूम हुआ कि नेपोलियन की आर्मी हर जगह जाके इन्वाइट करने लग गई, आक्रमण करने लग गई, कब्जा करने लग गई और यूरोप के पूरे अड़ोस फ्रांस के आसपास के सभी देशों पर इसने आक्रमण कर दिया। अंत में बहुत भयानक युद्ध हुआ और 1850, 1815 में वाटरलू के मैदान में नेपोलियन को हरा दिया गया, नेपोलियन मारा गया। उसके बाद नेपोलियन ने जो भी मेजरमेंट अपनाए थे देश के लिए, वो आगे भी जारी रहे, उनको लोगों ने अपनाया भी। The idea of liberty and democratic right were the most important legacy of फ्रांसीसी क्रांति की सबसे बड़ी चीज़ क्या थी? लिबर्टी एंड इक्वालिटी, स्वतंत्रता और समानता। ये चीज़ें फ्रांस के आगे के समय के लिए भी और दुनिया के दूसरे देशों के लिए भी इंस्पिरेशन या कह सकते हैं कि प्रेरणा का स्रोत बनी रही।
ख़ास तौर से हमारे भारत जैसे देश में भी ये चीज़ें प्रेरणा देती रहीं। और ये तो slavery का तो हुआ ही, फ्यूडल सिस्टम भी एबॉलिश कर दिया गया, नवाबी व्यवस्था भी लगभग ख़त्म हुई French Revolution से। गुलामी प्रथा तो वहाँ जल्दी नहीं हुई, लेकिन दूसरे देशों में काफ़ी इसका प्रभाव पड़ा। छोटी छोटी कॉलोनियाँ स्वतंत्र होने लग गईं, अपना अपना शासन अपना राष्ट्र बना के खुद चलाने लग गई। हमारे देश में टीपू सुल्तान और राजा राम मोहन राय ये भी इससे बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। इन दोनों का नाम आता है example who responded the idea coming from revolutionary France. France से जो ये आइडिया मिली स्वतंत्रता समानता की, इन दोनों ने ग्रहण की। और दोनों ने यहाँ राजा राम मोहन राय ने भी और टीपू सुल्तान ने भी यहाँ काफ़ी ज़्यादा समाज सुधार और स्वतंत्रता की बात करने लग गए थे। ये जो video है इस chapter का थर्ड video है, ये video यहाँ ख़त्म हो रहा है। आप तीनों video वॉच करिए, उसके बाद नोट्स आपके समझ में आएंगे। Thank you everybody.